हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। financial With Gopi Krishna में आपका पुनः स्वागत है, जिसमें होती है mutual funds एवं अदर्स फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। value funds क्या होते हैं और 10 साल अगर इसमें SIP चलाई जाए तो उससे कितना Return जनरेट होगा। आज का मेरा टाइटल है दस हज़ार तीन हज़ार रुपये की SIP 10 साल में value funds में कितना Return देगी। पहली चीज़ तो value funds होते क्या हैं। जैसे हमने अपनी एक पूरी सीरीज चला रखी है, हर सप्ताह हर इक्विटी कैटेगरी के एक फंड्स पे जो है वीडियो बना करके भेजते हैं आप लोगों तक, और उसमें ये बताते हैं कि अगर तीन हज़ार रुपये की SIP चलाई जाए तो 10 साल में वो कितना Return देगी। उस कैटेगरी का फंड्स जो सबसे कम 10 साल में Return देता है उसके बेसिस पे हम कैलकुलेट करते हैं। जो हाईएस्ट Return होते हैं वो हम नहीं लेते हैं, क्योंकि जो सबसे कम होता है उसको इसलिए लेते हैं कि अगर जो हम बताएंगे उससे कम Return आपके पास आएगा तब आपको दिक्कत हो सकती है, आपका विश्वास जो है mutual fund से डगमगा सकता है। तो value funds वो फंड्स होते हैं जिनका प्रदर्शन, जो स्टॉक आप आज के समय में बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं लेकिन stocks बहुत अच्छे हैं, या जिनकी वैल्यूएशंस नीचे है और भविष्य में आने वाले टाइम पे उनकी डिमांड्स या वो stocks बहुत अच्छे काम करेंगे, तो फंड्स मैनेजर ऐसी कैटेगरीज के stocks में पैसा investment करते हैं। और फंड मैनेजर के पास ये आवश्यक होता है कि वो मिनिमम 65% पैसा इंडियन इक्विटी मार्केट में जो है जो लिस्टेड है उसमें investment करें। तो आज के समय में टोटल कितनी mutual funds कंपनीज के पास value funds हैं, टोटल कितनी mutual fund कंपनीज के पास value funds हैं। अपने यहाँ टोटल 45 एएमसी के पास आसपास जो है, उसमें कुछ के जो है ऑफर डॉक्यूमेंट्स यानी सेबी के पास गए हुए कि हमको जो है परमिशंस दी जाए, लेकिन इसमें से जो है जो 20 mutual fund कंपनीज के पास value funds हैं, 45 में से 20 mutual funds के पास value funds हैं, और उसमें से भी 10 साल पुराने 11 कंपनीज के पास हैं। 11 कौन-कौन कंपनीज हैं उनकी लिस्ट आपके सामने आ रही हो। 11 कौन-कौन सी कंपनीज हैं उनकी लिस्ट आपके सामने आ रही। और इन 11 mutual fund कंपनीज ने किसने सबसे कम Return दिया है कितने परसेंट का, और सबसे ज़्यादा किसने Return दिया है कितने परसेंट का, ये मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, सबसे ज़्यादा जो है जेएम का value funds है, इसने 10 साल में 19.18%, 19.18% का एनुअल Return एक्स I R R दिया है। और मिनिमम जो है 13.27 क्वांटम का long term equity fund, equity value funds इसने दिया है।
तो हम तेरह परसेंट के हिसाब से ही Return कैलकुलेट करेंगे कि हमारे पास कितना पैसा आता अगर हम 10 साल के लिए तीन हज़ार रुपये की SIP चलाते तो कितना पैसा मैं जमा कर रहा हूँ और उसके Return मुझे 10 साल बाद कितने पर कितना मिलेगा, उसकी वैल्यू कितनी होगी। क्योंकि यहाँ पे तेरह परसेंट सबसे कम Return आ रहे हैं, value funds 10 साल में दे रहे हैं, तो तेरह परसेंट के हिसाब से हम कैलकुलेट कर रहे हैं। आपका पैसा जमा होगा तीन लाख साठ हज़ार रुपये और SIP या mutual fund में Return की कोई गारंटी भी नहीं होती। इसका मतलब ये नहीं कि आप ये मान लें कि तेरह परसेंट हमारे पास हर साल Return आएगा ही आएगा, तेरह परसेंट का Return मेरे पास हर साल आएगा ऐसा नहीं है, किसी साल आपका पैसा निगेटिव भी हो सकता है Return, लेकिन एवरेज Return आपका थर्टीन परसेंट के आसपास आएगा, ज़्यादा ही आएगा, क्योंकि मैक्सिमम Return इसमें नाइनटीन परसेंट का भी आ रहा है। तो थर्टीन परसेंट के हिसाब से आपकी तीन लाख साठ हज़ार रुपये की वैल्यू होगी जाकर के सात लाख आठ हज़ार नौ सौ तैंतीस रुपये। तीन लाख साठ हज़ार रुपये जमा करेंगे, आपको दस साल बाद सात लाख आठ हज़ार नौ सौ तैंतीस रुपये मिलेंगे। और ये तीन लाख साठ हज़ार रुपये आपको एक बार में नहीं देने, हर महीने तीन हज़ार रुपये जमा करने हैं, जो SIP के द्वारा आपके बैंक अकाउंट से डेबिट होकर के mutual fund कंपनीज के पास जमा होते रहेंगे। आप इसी को पाँच साल में अगर हम देखें तो पाँच साल में जो है चौदह mutual fund कंपनीज के पास ये फंड्स हो चुके थे। दस में जो है ग्यारह mutual fund कंपनीज के पास थे। पाँच साल में तीन mutual fund कंपनीज ने अपने जो है और फंड्स लॉन्च कर दिए, value funds. और उसमें सबसे ज़्यादा कितना Return किस कंपनी ने दिया, सबसे कम किस mutual fund कंपनी के value fund ने दिया, सबसे ज़्यादा आपका जो है बंधन बैंक का, बंधन बंधन स्टेलिंग value funds ने जो है 28.32 परसेंट यानी 28 परसेंट से ज़्यादा का Return दिया। और मिनिमम Return 19.36 यानी 19 परसेंट मिनिमम Return आपका जो है ग्रो value funds ने दिया। तो पाँच साल में कितना पैसा जमा हुआ, उसकी कितनी वैल्यू बनी? पाँच साल में आपका टोटल पैसा जमा हो रहा है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये और उस पैसे की वैल्यू आपकी होगी दो लाख अट्ठासी हज़ार नौ सौ तिरानवे रुपये। इतने पैसे मिल रहे हैं। इस तरह से जब भी आप निवेश करें तो पहले आप अपनी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी को ज़रूर देख लें कि कितना रिस्क आप ले सकते हैं, तभी आप अपना investment करें, उसी हिसाब से आप अपने फंड सेलेक्ट करें तो आपके गोल बड़ी आसानी से पूरे होते रहेंगे। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।